Hello guys, welcome to Foodie Station. आज हम आपके लिए लाए एकदम नई रेसिपी जो आपने शायद अब तक पहले कभी नहीं खाई होगी। अगर आपने कभी बनाई है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखें। है ना क्रिस्पी, कितने क्रिस्पी और टेस्टी ये बाइट्स बने थे। एकदम ये प्लेट दो मिनट में ख़त्म हो गई थी, मेरे लिए तो बचे भी नहीं थे। तो इतनी प्यारी सी रेसिपी के लिए एक लाइक तो बनता है। तो प्लीज़ लाइक शेयर करें वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। आज की रेसिपी बहुत मज़ेदार है और वो भी बहुत यूज़फुल भी है, क्योंकि हम लेडीज़ को अक्सर चिंता रहती है कि जो हमारी दाल बची है उसका क्या करें। तो ये बची हुई दाल से ही बनाई गई है रेसिपी। तो मैंने रात वाली दाल को अच्छे से पानी सुखा के भून लिया है। थोड़ा सा इसको अच्छे से भूनने से ये क्रंचीपन आ जाएगा इसमें दाल में, थोड़ा सा और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है ये रेसिपी। अगर आपके पास थोड़ा सा पानी रह भी गया है दाल में तो आप इसमें सूजी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में मिक्स कर सकते हैं। तो मैंने इसके लिए लिए है एक बड़ा प्याज कट करके, उसमें थोड़ा कसूरी मेथी, थोड़ी अजवाइन और एक आलू मेरे पास पड़ा था उबला हुआ, मैंने वो भी इसमें मिक्स किया है, जिसमें मैंने थोड़ा नमक, मिर्च, नमक का ध्यान रखें क्योंकि नमक पहले भी दाल में ऑलरेडी है, तो आप सिर्फ बाकी ऊपर के मसालों के हिसाब से, जैसे आलू प्याज वगैरह हैं तो उनके हिसाब से थोड़ा सा ही नमक जाएगा इसमें डालें। नमक मिर्च डालने के बाद थोड़ा सूखा धनिया डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब मैंने डाला है इसको बाउंडिंग के लिए एक ब्रेड। मैंने, मेरे पास ब्रेड पड़ी थी तो मैंने ब्रेड डाल दी है, और आपके पास अगर ना हो तो आप थोड़ी सी सूजी या मैदा भी मिक्स कर सकते हैं। और मैंने दो चम्मच मैदे को थोड़ा पानी डाल के पतली पतली सी स्लरी तैयार की है मैंने इसके लिए। अब हम वो बैटर जो हमने तैयार किया है दाल का मिक्स मिक्सचर, इसको हम अपनी हथेली पे लेके हम कोई भी शेप जो आपको पसंद हो, आप गोल, राउंड या चौरस, जो भी आपको शेप पसंद हो आप उस शेप को दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चौरस और पतली पतली बाइट्स बनाई हैं, जिससे ये और भी ज़्यादा क्रंची और टेस्टी लग रही थी और देखने में भी बहुत सुंदर लग रही थी, तो मैंने ये थोड़ी चौरस बनाई है। अब इसको हम स्लरी में डिप करके और ब्रेड क्रम्स में हम इसको कोट करेंगे ताकि ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लग सके। अब मैंने इन बाइट्स को फ्राई करने के लिए रखा है, आप शैलो फ्राई भी कर सकते हैं।
और अगर आप फ्राई नहीं करना चाहते तो आप इसको ऐसे तवे पर भी सेक सकते हैं। इससे भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रंची लगते हैं। जो लोग तेल ऑयल कम खा, खाना पसंद करते हैं, वो ऐसा कर सकते हैं। सारी बाइट्स को गोल्डन ब्राउन होने तक हम अलट पलट करके इनको फ्राई करेंगे। और ये जब अच्छे से क्रिस्पी हो जाएँ, तभी हम इसे निकालेंगे। गैस की आंच मैंने मीडियम ही रखी है। मीडियम फ्लेम पर ये अच्छे बनते हैं। अगर हम ज़्यादा आंच तेज़ करेंगे तो ये जल जाएंगे और कम करेंगे, बिल्कुल स्लो आंच होगी तो ये वैसे भी ज़्यादा रूड़ जाएंगे, जो ज़्यादा अच्छे नहीं लगेंगे। तो I hope आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी।